Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number ट्वेल्व। तो यहाँ पर फाइंड करना है square root of zero point zero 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 three eight eight zero nine. तो पहले क्या करेंगे, डेसिमल के राइट साइड में जो डिजिट्स दिए हुए हैं इनका पेयर बनाएंगे। यहाँ पर पेयर बन गया, ये बन गया और ये बन गया और ये बन गया। अब क्या करेंगे कि डेसिमल के लेफ्ट साइड में बनाएंगे, यहाँ तो कुछ नहीं है, जीरो ही केवल है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर शॉर्टकट तरीका ये है कि जब भी 0.00 करके समथिंग दिया हो तो जीरो पॉइंट, जो ये जीरो पॉइंट दिया हुआ है इसको यहाँ पर रख लीजिए, जीरो पॉइंट, ठीक है। उसके आगे आने वाले जितने भी जीरो जीरो के पेयर बन रहे हैं, जैसे पहला पेयर बन रहा है ये जीरो जीरो, तो एक जीरो इसका बना लीजिए। उसके बाद यदि कोई नंबर आ रहा है तब उसको सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे हम यहाँ से। तो इसका मतलब कि अब इसमें ले जाएंगे पहले पहले जीरो थ्री में, तो जीरो थ्री में ले जाएंगे तो एक्चुअली थ्री में ले जाएंगे, कहने का मतलब कि तो हम जाएगा हमारा वन से, तो वन से यहाँ से ले जाएंगे, ठीक है। तो वन वन जा वन आएगा और यहाँ पर रखेंगे जीरो वन, जीरो वन रखें या फिर वन रखें, सेम है। थ्री में से वन जाएगा, मिलेगा आपको टू, और आगे वाला डिजिट यहाँ उठाएंगे और ये मतलब रखेंगे यहाँ पर, ये हो जाएगा टू एटी एट और ये हो जाएगा टू, यहाँ मिल जाएगा टू। अब जो है इसके बाद देखेंगे कि ये कितने से जाएगा, तो ये अब हो सकता है कि नाइन चला जाए, तो नाइन टू जा एटीन होता है, तो नाइन नाइन जा एट्टी वन का वन, हाँ नाइन चला जाएगा बिल्कुल, तो नाइन से ले जाते हैं, नाइन नाइन जा एट्टी वन का one, eight carry over, and nine to जा eighteen and eight twenty six, minus करिए, एट में से वन जाएगा सेवन, एट में से सिक्स जाएगा टू, ट्वेंटी सेवन और जीरो नाइन उतार लेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए नाइन नाइन एटीन हो जाएगा, एटीन का एट हो जाएगा, one carry over and one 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 and two three हो जाएगा थर्टी एट। अब यहाँ पर किससे जाएगा, तो थ्री का टेबल पढ़िए और देखिए कितनी बार में आ रहा है ट्वेंटी सेवन, तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन होता है, लेकिन नाइन बार में नहीं जा पाएगा क्योंकि, अ, यहाँ पर नाइन नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो हम सेवन से ले जाएंगे, सेवन से चला जाएगा बिल्कुल, और सेवन से ले जाने पर ये नाइन जो है एक्चुअली आ जाएगा यूनिट्स डिजिट पर, क्योंकि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, सेवन सेवन जा क्या होगा, फोर्टी नाइन का नाइन हो जाएगा, four carry over and seven eight जा fifty six and four, fifty six sixty हो जाएगा, सिक्सटी का zero, six carry over and seven three जा twenty one and twenty one and six twenty seven, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। इट मीन्स हमारा जो मिल गया, सो हम कर सकते हैं कि square root of zero point zero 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 three eight eight zero nine is equal to zero point one आया था, फिर नाइन, फिर seven, okay, zero point zero one nine seven, zero point zero one nine seven, and this is your answer. Thank you so much for watching, bye.